आकाशवाणी दिल्ली प्रस्तुत करता है विशेष कार्यक्रम Watan Ke Rakhwale. प्रायोजक Ardh Sainik Welfare Trust.
दिल में वतन है, सर पर कफन है, तिरंगे की कसम है, सजग है, होशियार है। हम भारत के प्रहरी, वतन के पहरेदार हैं, Watan Ke Rakhwale हम हैं अर्ध सैनिक, Watan Ke Rakhwale हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक।
जिंदगी जीना तो फौजी भाइयों से सीखे, किसी धर्म या जाति के लिए नहीं, इंसानियत के वास्ते लड़ते हैं।
क्या बात है, क्या बात है, कहाँ से टेपा?
हमारे हैं एक ही बाबा जी, सभी के लिए <laughs> उपलब्ध है, बड़ी आसानी से मिल जाते हैं, सब उन्हीं के पास जाते हैं। मैं भी वहीं से होकर आई हूँ।
अच्छा, वेरी नाइस, बहुत अच्छा। मतलब लिखा तो तुमने ही है, क्योंकि राइटिंग जो है वो निशा की है, पर शब्द किसी और के हैं।
हाँ, हम्म,
रेनबो इंडिया 102.6 एफएम पांच बज चुके हैं और एक घंटे तक का सफर बहुत कोहराम मचाने वाला है, क्योंकि इस शो में यानी Watan Ke Rakhwale शो में आज काफी खास है और आज का दिन भी तो खास है ना निशा?
सच में बहुत ही स्पेशल दिन है। सिर्फ सैटरडे नाइट है इसलिए नहीं, आज तो नया साल भी हमारी तरफ अप्रोच कर रहा है, पहुंच जाएगा।
हिप हिप हुर्रे। <laughs> सो आप सभी को आने वाले नववर्ष की हार्दिक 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 शुभकामनाएं।
हुर्रे, सच में।
आपके लिए नववर्ष मंगलमय हो। और मुझे लगता है निशा, समृद्धि शांति के अलावा जो स्वास्थ्य है सबसे बड़ी चीज है।
हम्म हम्म
तो लिसनर्स को यही कहना चाहूंगी कि स्वस्थ रहें, चाहे यहां रहें या अपने घर पे रहें, कहीं भी रहें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान देखते रहें, अपने का अपना जो है अपना हालचाल भी हमें बताते रहें, वो भी इस शो के माध्यम से।
चूंकि शो का नाम है Watan Ke Rakhwale, तो हम हमारे देश के सभी फौजियों को, सभी फौजी भाइयों बहनों को लख लख बधाई देते हैं आने वाले नए साल की। वो भी स्वस्थ रहें और जो भी मनोकामना उनके मन में हो वो पूरी हो। और इसी गुड गुड विश के साथ आप हमारे साथ जुड़े रहिए। ये कार्यक्रम पांच से छह बजे तक आपके लिए चलता रहेगा। और रमा और मेरे साथ यहाँ पर बहुत सारे लोग मौजूद हैं स्टूडियो में, लेकिन पहले
हाँ, अभी नहीं, अभी नहीं, हम वो भी सस्पेंस है वो हम जरूर बताएंगे। और हमारे साथ आज एक बार फिर हमारे स्पेशल Guest हैं Ardh Sainik Welfare Trust के founder and chairperson chairman Shri Puran Chand Arya ji. Warm welcome, बहुत बहुत स्वागत है आपका शो में।
जी धन्यवाद, जय हिंद। और मैं भी अभी सभी फौजी भाइयों को और देशवासियों को नव वर्ष की बधाई देता हूं और दिल से दुआ करता हूं कि आने वाला 2023 हमारे जवानों के लिए और आने वाली हमारे देश की जनता के लिए पूरा वर्ष मतलब मंगलमय हो और सभी इंजॉय करें। विशेषकर मैं अपने अर्धसैनिक बलों के लिए हमेशा चिंतित रहता हूं और उनके लिए विशेष दुआएं और कोशिश हमारी जारी रहेगी।
और मुझे पता है अगर आपने ये बात कह दी है, जितना हम आपको जानते हैं, प्रोग्राम में आप आते हैं, आपके बारे में हमें पता है, तो ये 2023 भी हमारे जो अर्धसैनिक बल के जवान हैं, सिपाही हैं, उनके लिए बहुत अच्छा गुजरने वाला है। कुछ कुछ आ, मुझे कुछ नहीं, मुझे लगता है निशा बहुत कुछ खास लेकर आएंगे पूरन चंद जी। और क्या कुछ खास चल रहा है, मतलब मुझे लगता है आपने Ardh Sainik Welfare Trust जो स्टार्ट किया था, अगर आज की बात करूं तो आप कहाँ देखते हैं उसे? लगता है कि अभी और बहुत आगे बढ़ाना है, या वो संतुष्टि आपको मिल गई है कि हाँ थोड़ा जो अचीव करना चाहता था वो तो मिल गया, अभी बहुत बड़ा एक कारवां है जो जोड़ना बाकी है?
मैं रमा जी आपको मैं पहले बता दूं, सीमाएं मेरी कोई नहीं है, there is no limits of sky कहते हैं ना, उसी तरह हमारे जवानों के लिए काम करने की अभी इच्छा मेरी सच कहूं तो दो परसेंट भी पूरी नहीं हुई है। Ardh Sainik Welfare Trust के अंतर्गत हम पिछले सात साल से काम कर रहे हैं और मैं अभी इस साल का अगर कहूं कि 2022 में हम लगभग साढ़े तीन सौ कैंटीनें खुलवा चुके हैं Ardh Sanik Canteen के नाम से, और अगले साल 2023 में हम बहुत से नए प्रोग्राम ला रहे हैं, जिसमें मैं अभी आपको दो तीन अभी बता देता हूं। जैसे अर्धसैनिक Security भी शुरू हो रही है,
Sure sir.
अच्छा।
अर्धसैनिक का लॉजिस्टिक भी हम एक ला रहे हैं, जिसके अंतर्गत हमारे जवान गाड़ियां और सिक्योरिटी कंपनी अपने डिस्ट्रिक्ट में खोल पाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
और इसके साथ साथ Ardh Sanik Canteen के अंतर्गत राशन से पेंशन योजना भी हम लागू कर चुके हैं।
हम्म
मैं इस रेडियो के माध्यम से मैं पूरे देश को बताना चाहूंगा कि हमने एक ऐसी कल्पना या ऐसा प्लान कर दिया है, कल्पना नहीं है हकीकत हो चुकी है।
हम्म
Ardh Sanik Canteen से खरीदारी करने पर हम देश की जनता को राशन खरीदने पर जीवन पर्यंत पेंशन देने वाले हैं। ये स्कीम हम लागू कर चुके हैं, राशन खाओ पेंशन पाओ। इससे दो फायदे होंगे, हमारी जवानों की कैंटीनों में ग्राहकों की संख्या बढ़ेगी और जनता को पैंसठ महीने बाद Life Time Pension मिलने वाली है।
हम्म
ये हम स्कीम हमारी Ardh Sanik Canteen का इनकम और Pension Plan लॉन्च कर चुके हैं।
सर एक लंबे समय के बाद यहाँ पर आज आप आए हैं और रमा सच में आते ही ये तो बम्पर धमाके की अनाउंसमेंट हो गई है, है ना?
जी, और मुझे लग रहा है काश मैंने भी अर्धसैनिक बल ज्वाइन कर लिया होता तो आज मेरी भी अपनी कैंटीन होती, मेरी भी सिक्योरिटी होती। <laughs> मतलब मैं निकल रही होती और उस तरह की सिक्योरिटी मैं निकल रही हूँ और पीछे कुछ ना कुछ लोग को, लोगों का काफिला चल रहा है मेरी सुरक्षा में, क्या उस तरह की सिक्योरिटी कुछ अलग है?
मैडम आप कहें तो मैं कल चार जवान आपके पास भेज देता हूं, ऐसी कोई बात नहीं है, आपकी सुरक्षा हमारा परम धर्म है।
नहीं, वैसे निशा मेरी सिक्योरिटी में यहाँ पे बहुत ध्यान रखती है, मेरा तैनात है सच में।
तैनात है।
चलिए।
रेनबो इंडिया 102.6 Fm पर ये कारवां ऐसे ही चलता रहेगा, बहुत गहमा गहमी है। और निशा एक क्वेश्चन भी तो रहेगा जिसमें गिफ्ट हैम्पर भी मिलने वाला है।
एब्सोल्युटली।
नव वर्ष की हार्दिक बधाई पूरे आकाशवाणी परिवार की तरफ से एक बार फिर से हम आपको दे दें। Rainbow India 102.6 Fm show आपका अपना Watan Ke Rakhwale. और निशा, क्योंकि कुछ ही क्षणों में, कुछ ही समय में, कुछ ही घंटों में हम नए साल की ओर कदम बढ़ा रही हैं, हम पहुंच जाएंगे। पूरा जज्बा है, हौसला है, उत्साह है और कहते हैं ना एक संतुलन होना भी बहुत जरूरी है। तो हमने सोचा कि क्यों ना ऐसी ही सोच रखने वाले लोगों को आज के इस प्रोग्राम में बुलाया जाए। And seriously I am very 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 excited क्योंकि मैंने uh, उन लोगों को टीवी पे देखा है।
हाँ, और आपने भी उन्हें कहीं टीवी पर देखा होगा, वो जो बैलेंस की बात आई है ना, बैलेंस करते हुए, लेकिन किस चीज के बैलेंस की तरफ इशारा कर रही हो रमा?
ये आप तुमने सही क्वेश्चन किया ना मुझसे, और uh, <laughs> हमारे साथ रहोगे तो ऐसे ही आगे बढ़ोगे। सो, आज हमारे साथ है सीमा सुरक्षा बल की सीमा भवानी और जाबाज मोटरसाइकिल टीम। आपका बहुत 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 स्वागत है। एंड सीरियसली हम बहुत उत्सुक हैं आपसे बात करने के लिए, क्योंकि जब भी हमने आपको गणतंत्र दिवस परेड में देखा है तो सीरियसली मतलब रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सो, मैं चाहूंगी सीमा भवानी, यानी जो महिला टीम है उनको सीमा भवानी कहा जाता है और जो जाबाज टीम है वो पुरुष टीम है। बहुत से रिकॉर्ड तोड़े हैं, उसके बारे में तो हम बात करेंगे। सो, मैं चाहूंगी कि हमारी सीमा भवानी टीम है अपना इंट्रोडक्शन दें।
जी नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम इंस्पेक्टर हिमांशु सिरोही है। मैं सीमा भवानी महिला मोटरसाइकिल की टीम कैप्टन हूँ।
महिला कांस्टेबल सुमिता सिकदार, मैं सीमा भवानी टीम का एक मेंबर हूँ और मैं एक राइडर हूँ।
ओके,
गुड इवनिंग एवरीवन, मैं सीमा भवानी टीम की महिला कांस्टेबल बाइक राइडर श्रुति अवरोली हूँ।
गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और आप बताइए।
जय हिंद, मैं महिला कांस्टेबल सीएम पांडे हूँ, बाइक की राइडर हूँ।
जय हिंद। Very good.
निशा, कौन देखकर कह सकता है कि ये क्या क्या स्टंट करते हैं?
हाँ, अनबिलीवेबल, अनबिलीवेबल होते हैं सच में, गूज बम्प्स आ जाते हैं जब इनके परफॉर्मेंसेस देखते हैं।
my God, <laughs> हम्म
आप अपना नाम बताइए प्लीज।
नमस्कार, जय हिंद। मैं अनुपम कुमारी सीमा भवानी टीम की राइडर्स हूँ।
तो बहुत बहुत स्वागत है सीमा भवानी टीम का हमारे स्टूडियो में। ये गर्ल्स टीम तो हो गई, अभी जरा बॉयज टीम की तरफ चलते हैं हम।
जी, हमारे साथ जाबाज भी हैं। सो मैं चाहूंगी कि आप अपना इंट्रोडक्शन दें। जैसे कि हिमांशु सिरोही जो हैं वो सीमा भवानी टीम की कैप्टन हैं, उसी तरह से अवधेश कुमार जी भी हमारे साथ हैं जो जाबाज टीम के कैप्टन हैं। जी, मैं चाहूंगी आप अपना इंट्रोडक्शन भी दें और पूरी टीम भी हमें इंट्रोडक्शन दे।
जय हिंद, जय भारत। मैं इंस्पेक्टर अवधेश कुमार सिंह, बीएसएफ की जानबाज मोटरसाइकिल टीम का टीम कैप्टन हूँ।
बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। आप बताइए सर.
जय हिंद, मैं सुनील परिहार, जो जाबाज टीम का राइडर हूँ।
Welcome to the studio sir.
नमस्कार, जय हिंद। कांस्टेबल प्रसन्नजीत देव, मैं मोटरसाइकिल जाबाज टीम का एक राइडर हूँ।
जय हिंद। मैं कांस्टेबल सुधाकर यादव, जाबाज टीम का एक राइडर हूँ।
सफेद और नीली यूनिफॉर्म में हमारे पास साथ इस वक्त मौजूद है ये बॉयज टीम, जिसका जो जाबाज टीम है, और जो गर्ल्स टीम है वो ब्लू एंड रेड कलर की अपनी यूनिफॉर्म पहने हुए है।
और हमारा स्टूडियो इतना खिला खिला नजर आ रहा है, मतलब ऐसे में अगर इतने खूबसूरत एनवायरनमेंट में अगर हम नए साल की ओर बढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि सबके लिए मंगलमय होगा ही होगा।
सच में।
सो ए के सिंह जी, अवधेश जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि uh, ये मोटरसाइकिल टीम की स्टार्ट कहाँ से हुआ? ये जहां तक मुझे पता है आप लोगों ने बहुत रिकॉर्ड्स भी तोड़े हैं, उसके बारे में भी कुछ बताइए, लेकिन ये टीम की स्थापना किस तरह से हुई?
जी, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि 1989 में हमारे जो डीजी सर थे, भटनागर सर, उनके दिमाग में एक ख्याल आया कि एक मोटरसाइकिल टीम बीएसएफ के पास भी होनी चाहिए।
हम्म हम्म
सो उन्होंने इसका गठन करने की जिम्मेवारी बीएसएफ एकेडमी जो ग्वालियर में है, टेकनपुर नाम की जगह पे, उन लोगों को सौंपी। और केंद्रीय मोटर गाड़ी प्रशिक्षण स्कूल जो है वो भी बीएसएफ के अंडर है, टेकनपुर में ही। उन लोगों को ये जिम्मा दिया गया कि मोटरसाइकिल टीम तैयार की जाए।
हम्म
और उस समय से लगातार ये मोटरसाइकिल टीम 89 में तैयार होने के बाद 1992 में पहली बार राजपथ पर उतरी थी। और उसके बाद हर दूसरे साल, एक साल Indian Army की टीम चलती थी और एक साल बीएसएफ की टीम चलती थी।
हम्म
और 2015 तक हर अल्टरनेट ईयर्स में हमारी जानबाज टीम परफॉर्म करती रही राजपथ पर।
हम्म
और उसके बाद 2016 में हमारे तत्कालीन डीजी श्री के के शर्मा जी ने बोला था कि एक महिला टीम भी होनी चाहिए। तो 2016 अक्टूबर में हमारे पास लगभग 35 से चौंतीस, चौंतीस पैंतीस महिलाएं आई थीं, जिनको हम लोगों ने सिखाया और अभी वो इस काबिल हैं कि वो खुद एक बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे सकती हैं और उसको आप लोगों ने टीवी पे देखा भी होगा और काफ़ी अच्छा नाम रोशन कर रहे हैं।
जी, और आप ही ने ट्रेन किया उनको, जहां तक मुझे पता है।
जी, हमारे लिए बहुत बड़ी चुनौती थी कि हमारे पास वो महिलाएं आई थी जो साइकिल चलाना तक नहीं जानती थीं और हमने और हमारी पूरी जानबाज टीम ने मिलकर उन लोगों को मतलब सिखाया, यूं कह लें कि ट्रेंड किया।
हम्म जी
और अभी अच्छा लगता है कि जिनको हमने सिखाया वो हमारे साथ चल रहे हैं।
जी, मतलब जो जी, यानी जो महिलाएं निशा साइकिल तक नहीं चलाती थीं, आज उन्होंने लिम्का रिकॉर्ड तोड़ा है, बनाया है इनफैक्ट।
सच में।
सो हिमांशु, किस तरह से आप बना पाए? और मैं ये सोचती हूँ साइकिल तक नहीं चलाना जानते हैं जो लोग, वो मोटरसाइकिल और एक से एक स्टंट, तो क्या ट्रेनिंग किस तरह की होती है? क्या आत्मविश्वास कहीं ऊपर नीचे हुआ था जब आपने ट्रेनिंग स्टार्ट की थी? कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, पता नहीं क्या होगा कैसा होगा, या वो एक लगता था कि डर लगता है अगर बाइक में ऐसे जाएंगे या वैसे करेंगे, जब आप जाबाज टीम को देखते थे?
जी, जैसा कि अवधेश साहब ने बताया कि ये टीम जो है 2016 में गठित हुई थी हमारे तब के डीजी श्री के के शर्मा जी उनके नेतृत्व में।
हम्म
उसके बाद टीम ने दो बार परफॉर्म किया राजपथ पर रिपब्लिक डे परेड में, एक बार 2018 में और एक बार अभी 2022 में आपने हमें देखा होगा कर्तव्य पथ पर अपने कर्तव्य दिखाते हुए।
हम्म
तो हमारे जो डीजी साहब अभी तत्कालीन डीजी हैं श्री पंकज कुमार, उन्होंने देखा कि कई कई चीजें होती है, किताबों में चलता है महिला सशक्तिकरण, बातों में चलता है महिला सशक्तिकरण, चर्चा का बहुत अच्छा विषय है महिला सशक्तिकरण, लेकिन महिलाओं को उतनी अपॉर्चुनिटी प्रदान करी नहीं जाती।
हम्म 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 हम्म
लेकिन हमारे जो डीजी साहब हैं वो, वो सोच ही उनकी एक अलग थी, एक अनूठी सोच के वो व्यक्तित्व के इंसान हैं। तो उन्होंने सोचा कि काफी रिकॉर्ड्स हैं पुरुषों के नाम पर, महिलाओं के नाम पर कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो उन्होंने पहल की हमारे डीजी साहब श्री पंकज कुमार जी ने, और उन्होंने हमें ये अपॉर्चुनिटी दी कि हम वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाएं।
हम्म
सोलो में आपको जानकर खुशी होगी कि पूरी दुनिया में किसी लड़की का कोई भी रिकॉर्ड नहीं है।
हम्म
हम पहले ही व्यक्ति हैं, पहले ही लड़कियां हैं जिन्होंने सोलो में छह वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं।
मुझे लग क्लैप करना चाहेंगे आपके लिए।
वाह, काबिल तारीफ है।
थैंक यू सो मच. और एक वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है सीआरपीएफ के नाम था 100 मीटर चलने का पिरामिड पर, वो हमने एक एक किलोमीटर 300 मीटर चलकर कर्तव्य पथ पर उसको भी तोड़ दिया है।
हम्म
39 महिलाएं जो थी उन्होंने ये तोड़ा है और 9 मोटरसाइकिल पर हम सवार थे।
और अभी बत्तीस पिरामिड का भी तो आपने आ,
फैंटास्टिक।
हाँ जी, वही वही पिरामिड है, 39 लड़कियां उसमें, 39।
वही उसे जी थर्टी नाइन माय गॉड।
तो ऐसा लगता है
पिरामिड, ये आप एक बाइक पे जो फॉर्मेशंस लेते हैं उसको बोल रहे हैं ना?
जी
जी जी जी, पिरामिड बाइक पर एक फॉर्मेशन है, नो बाइक पर 39 महिलाएं सवार रहती हैं।
हाँ।
ये देखकर काफी चैलेंजिंग रहता है। आर्मी की टीम है हमारी, खुद की बीएसएफ की टीम है, देखकर काफी इंस्पिरेशन मिलता है। ये स्टंट्स करते हैं, परफॉर्म करते हैं, तो हमारे अंदर भी रहता है कि कहीं कुछ कम ना रह जाए, कहीं कुछ कम ना रह जाए।
हम्म हम्म हम्म
तो हम लगातार निरंतर प्रयत्न करते रहते हैं कि हम भी उनके कंधे से कंधा मिलाकर ऐसे स्टंट करें कि देखने वाला ये बोले कि हाँ ये स्टंट किया है, ये टीम है, वो ये ना बोले कि ये महिलाएं हैं।
हम्म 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 मतलब जब आप निकलते हैं तो लोग तो घबरा जाते होंगे, अरे ये तो वही है, ये स्टंट करती हुई है, दूर रही है, <laughs> परछाई भी ना छू पाए।
जी <laughs> जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि और एक मैं देख मतलब मुझे ये भी पता, मैंने देखा भी था हमने कि किस तरह से बैक राइड करते हुए उन्होंने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ वाला स्लोगन लगाया हुआ था, और लड़कियों को आगे बढ़ने की जो एक शक्ति है वो हमारी सीमा भवानी देती है। रेनबो इंडिया 102.6 एफएम Vatan Ke Rakhwale, इसी शो में हम आपके साथ रहेंगे, सुनते रहिए हमें। और निशा, एक हम प्रश्न भी तो पूछते हैं ना।
प्रश्न पूछने वाले हैं और पूछ ही लेते हैं। अगर आपने हमारी महिलाओं की टीम ने जो भी बातें की, जो भी रिकॉर्ड्स के बारे में बातें की, अगर ध्यान से सुना है तो बस वही बता दो आप हमें वापस से, है ना?
हाँ, आपको बताना है कि हमारी सीमा भवानी जो टीम है उन्होंने रिसेंटली कौन सा रिकॉर्ड बनाया है। आप जल्दी से बता दीजिए और नंबर भी दे दीजिए।
Number is nine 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 zero zero six zero five zero six.
Sainik Canteen रिटायर्ड सुरक्षा बल के अफसरों और जवानों के पुनर्वास की दिशा में एक सार्थक कदम है।
आज सिर्फ चार सालों में 600 कैंटीन स्थापित हो चुकी हैं, जिससे सुरक्षा बल के सैकड़ों कर्मियों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार मिल रहा है।
अनुशासन और सच्चाई के नियमों पर बनी ये कैंटीन देश के कोने कोने में नागरिकों को उचित मूल्य पर बेहतरीन ग्रोसरी एवं अन्य उत्पाद उपलब्ध करवा रही है।
अधिक जानकारी के लिए हमें आज ही संपर्क करें। आओ देश की सेवा करें।
Ardh Sainik Welfare Trust का एक कल्याणकारी कदम। सेल का एक प्रतिशत सैनिक विधवा सहायता कोष के लिए रखा जाता है।
वेलकम बैक, आप सुन रहे हैं Watan Ke Rakhwale निशा और रमा के साथ, और हमारे श्रोता भी हमारे साथ हैं। आरती मिश्रा जी का मैसेज आया एंड she is writing कि we the listeners also welcome mister Puran Chand Arya ji and all the guests in the programme and bowing down to all of you. We wish you a very happy new year. जय हिंद, जय Bharat. Thank you so much Aarti ji. इनके साथ साथ सोनू सैनी, विकास कुमार सभी हमें सही जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं, है ना?
जी, और आपको बताना है कि सीमा भवानी जो मोटरसाइकिल टीम है बीएसएफ से, उन्होंने रिसेंटली कौन सा रिकॉर्ड बनाया है। जल्दी से जल्दी हमें भेजें और जो लकी विनर्स होंगे उनको गिफ्ट हैम्पर भी दिया जाएगा। पूरन चंद जी, क्योंकि हमारे साथ है निशा, तो पूरा लाभ उठाना चाहिए सूचना का।
हम्म।
वो क्या बताना चाहते हैं? सिक्योरिटी की आपने बात की कि आप जो अर्धसैनिक जो बल हैं उनको आप सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो किस तरह की सिक्योरिटी है ये?
जैसे आपको पता है Ardh Sainik Welfare Trust जवानों के rehabilitation के लिए काम कर रही है
हाँ।
हम्म।
और इसमें हमने अभी जैसे Ardh Sanik Canteen स्टोर खुलवा रहे हैं, 700 स्टोर खुल चुके हैं, 100 स्टोर और प्रोसेस में है। उसी तरह से हमारे जवानों की बहुत डिमांड आ रही है कि हमें कोई और तरह के भी काम दिए जाएं, तो उसी में अर्धसैनिक सिक्योरिटी को भी हमने एक प्रोसेस में ले आए हैं। अब हमारे फौजियों को, जवानों को सिक्योरिटी के बारे में 100% पता होता है, तो अब ये अर्धसैनिक सिक्योरिटी की फ्रेंचाइजी एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक जवान को देंगे और उसके अंडर में फिर वो अपने जवानों को, अपने जो भी रिटायर्ड फौजी हैं, इवन इसमें हम सिविलियंस को भी शामिल करने वाले हैं।
हाँ।
तो हमसे बेहतर सिक्योरिटी हिंदुस्तान में कौन दे सकता है?
हम्म हम्म
तो अर्धसैनिक सिक्योरिटी हमने तैयार कर दी है, जिसमें रिटायर्ड फौजियों को एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक ब्रांच देंगे और उस ब्रांच के अंदर वो कमांडर उस डिस्ट्रिक्ट का जवान बना के और आगे कार्रवाई करेगा।
हम्म
तो एक नया rehabilitation प्रोग्राम है। साथ ही अर्धसैनिक लॉजिस्टिक को भी हमने एक्टिव कर दिया है, जिसमें हम जवानों को कह रहे हैं कि आप अपनी एक गाड़ी अर्धसैनिक लॉजिस्टिक में अटैच कीजिए और घर बैठे इनकम प्राप्त कीजिए।
हम्म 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 हम्म
हमारा मेन फोकस जितने भी कार्यक्रम है, प्रोग्राम है, जवानों को एक सहयोग देने का, rehabilitation करने का, ताकि हमारे जवानों को मार्केट में जो चैलेंज आता है कि कौन सी सही है, कौन सा गलत है, हमने अपनी हेल्पलाइन बना रखी है और आपकी दुआ से सैकड़ों डेली कॉल्स आती हैं।
हम्म हम्म हम्म।
अगर आप अनुमति दे तो मैं हेल्पलाइन यहाँ डिक्लेयर कर दूं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
Please sir.
हमारी हेल्पलाइन है, कोई भी जवान, even school admission, college admission, ITR, legal counselling, ये सब हम सहायता करते हैं। मैं जैसे कई बार ऑलरेडी बता चुका हूँ, मैं अपनी हेल्पलाइन पुनः यहाँ घोषित कर देता हूँ। किसी भी जवान को कोई भी समस्या है वह हमें कॉल कर सकता है और अपनी जो भी अपने परिवार से संबंधित, इवन विधवा सहायता कोष भी है हमारे पास, जिसके अंतर्गत चवालीस विधवा परिवारों को हम एक हजार रुपये का राशन फ्री दे रहे हैं। छह विधवा परिवारों को हम ऑलरेडी उनके बच्चों को स्कूल में एडमिशन करा चुके हैं। पूरी फीस की जिम्मेवारी हमारी है। आपकी नज़र में मैं सोसाइटी के सभी देशवासियों को भी कहूँगा, किसी को कोई भी समस्या है, आस के आसपास कोई सैनिक विधवा परेशान है, कोई दुखी है, तो वो हमें संपर्क कर सकता है। हमारी हेल्पलाइन है double eight double zero double zero one two five zero या सिक्स जीरो या फोर जीरो। लास्ट में तीन नंबर है हमारे, किसी पे भी कॉल करके आप गाइडेंस ले सकते हैं।
और
और आपकी वेबसाइट पे भी जा सकते हैं।
जी, हमारी वेबसाइट है Ardh Sanik डॉट कॉम, उसके ऊपर भी जाकर वो हमारे कॉन्टैक्ट अस के थ्रू हमें मैसेज भेज सकते हैं।
तो ये हेल्पलाइन जो आपने बताया है पूरन जी, ये चौबीस घंटे चलती है या कुछ समय इसका निर्धारित है?
नहीं नहीं, ये वही नाइन टू सिक्स ऑफिस, मतलब सिक्स डे वर्किंग है, संडे ऑफिस क्लोज रहता है। वैसे चाहें तो हमारे इस पे वो मैसेज कर देंगे, व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली वो अटेंड किया जाएगा।
रेनबो इंडिया 102.6 एफएम पर Watan Ke Rakhwale इसी रफ्तार से चलता रहेगा, क्योंकि आज रफ्तार लेकर दो दो टीम भी हमारे साथ में है, उनसे भी कुछ बातचीत रहेगी। निशा, अभी क्या कर रहे हैं हम?
अभी क्या कर रहे हैं? अभी हम क्या अपनी जाबाज टीम, अच्छा एक ब्रेक, एक ब्रेक में जाने इसके समय पे ऐसा करते हैं, उन श्रोताओं की बातें सुनवाते हैं जिन्होंने हमें ढेरों बधाइयां भेजी हैं नववर्ष की हमारे देश के फौजियों के लिए, और उसमें से कुछ ही लोगों को हम लोग यहाँ पर आ, आ, आ,
एक एक ब्रेक लेते हैं, अभी एक ब्रेक लेते हैं। हम्म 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 सम्मिलित कर, कर कर पा रहे हैं, क्योंकि बहुत से लोग हैं और मुश्किल होता है, लेकिन अगले प्रोग्राम में या उससे अगले प्रोग्राम में हम जरूर शामिल करेंगे। तो देश के कोने कोने से हमें कॉल्स आती हैं, तो हमारे साथ कुछ लिसनर्स जुड़े, उनसे हमने बात की।
मेरा नाम शिवशंकर चौहान, मैं नागपुर महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ। फौजी भाइयों के लिए मेरी नववर्ष की शुभकामनाएं हैं और फौजी भाइयों के लिए मेरा ऐसा खुद का मत है कि समाज उनको एक अलग भावना से आदर से देखता है, क्योंकि उनका जो कार्य है अपने घर परिवार से कोसों मील दूर रहकर अपने देश की सेवा में तत्पर रहते हैं।
नमस्ते, मेरा नाम मुकेश चौधरी है। मैं राजस्थान जयपुर से बात कर रहा हूँ। मैं नववर्ष पे सभी फौजी भाइयों को बधाई देना चाहता हूँ, नए साल की बधाइयाँ, क्योंकि उनकी वजह से ही आज जहाँ हम हैं सुरक्षित बैठे हैं, उनकी वजह से ही है। आज इतनी ठंड पड़ रही है ग्लेशियर में, जहाँ माइनस में पा रहा है, वहां भी हमारे फौजी भाई डटे हुए हैं। देश के हर दुर्गम क्षेत्र में हमारे फौजी भाई डटे हुए हैं, उनकी वजह से हम लोग आज एक उल्लासपूर्वक अपना नया साल मनाने जा रहे हैं। तो उनके परिवार को और उन सभी फौजी भाइयों को मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाइयाँ।
मैं डॉक्टर प्रज्ञा यादव हूँ और मैं पुणे से, जो यहाँ पे राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान है, जो इंडियन काउंसिल मेडिकल रिसर्च का एक अपेक्स फैसिलिटी है, और मैं अपने सभी फौजी भाइयों को जो सीमा पे और देश के भिन्न भिन्न भागों में इस समय स्थित हैं, आज न्यू ईयर का दिन है और सभी लोग अपनी फैमिली के साथ अपना टाइम बिताना चाहते हैं, लेकिन देश को वो बाकी चीजों से आगे रखेंगे उसके लिए अपने घरों से दूर रहते हैं। तो उन सभी को मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि उन सभी के जीवन में और उनके परिवार के जीवन में नए वर्ष में बहुत सारे अच्छे पॉसिबिलिटीज आए और उनका जीवन बहुत ही आसान हो, वो सुरक्षित रहें और उनके कामों की वजह से हमारा देश सुरक्षित रहे। जय हिंद आप सभी लोगों को।
हेलो, कब आ रहे हैं?
बस छुट्टी मंजूर हो गई है, इसी हफ्ते पहुंच रहा हूँ।
याद है ना मकान का वादा?
हाँ भाई, मैंने बात कर ली है इस बारे में।
आह, पर किससे?
अपने अपनों से।
अपनों से?
हाँ, हमारी अपनी संस्था अर्ध सैनिक हाउसिंग से बात हो गई है, आते ही साइट पर ले चलूंगा।
अरे वाह, अर्ध सैनिक हाउसिंग फौजियों के घर के सपने को साकार कर रहे हैं।
Ardh Sanik हाउसिंग के बारे में अधिक जानकारी के लिए अभी विजिट करें हमारी वेबसाइट www.ardhsainichousing.com।
हमारी जिंदगी में कुछ लम्हे ऐसे होते हैं, कुछ क्षण ऐसे आते हैं जो जिंदगी को ही बदल देते हैं और फिर निशा एक इतिहास बन जाता है।
हम्म।
गणतंत्र दिवस पर जब हमारे जाबाज मोटरसाइकिल के बाइकर्स हैं या सीमा भवानी जो बाइकर्स हैं टीम जब ये आती हैं, एंट्री लेती हैं, तो मैं तो आंखें जो है ना पलकें भी नहीं झपकाती हूँ और ये सोचती हूँ कि देखिए इतनी दूरी से आ रहे हैं, पिरामिड बनाया है, कोई बैक राइडिंग कर रहा है, कोई खड़े होकर सैल्यूट दे रहे हैं, बहुत अचंभित करने वाला वो दृश्य होता है। पर मैं ये भी सोचती हूँ निशा कि देखिए पहले ये एक जवान है, उसके बाद इन्होंने मोटरसाइकिल टीम बनाई, तो अवधेश जी आपको अपनी ड्यूटी भी कंप्लीट करनी है, साथ साथ आपको ट्रेनिंग भी लेनी है, सो कितना डिफिकल्ट होता है ये सब मैनेज करना?
मैडम, आप लोगों को हम ये बताना चाहते हैं, केवल आपको नहीं पूरे हिंदुस्तान को हम बताना चाहते हैं कि पहले तो हम लोग भर्ती होते हैं एक फौजी के तौर पे,
जी।
जी।
एक सैनिक के तौर पे, और हमारे चूँकि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है तो मोस्टली हमारी ड्यूटी बॉर्डर्स पे ही होती है।
हम्म
जब कोई बड़ा प्रोग्राम होता है, जैसे बीएसएफ का रेजिंग डे हो या गणतंत्र दिवस परेड हो, इस तरह का जब कोई प्रोग्राम होता है तो तीन से चार महीना पहले हमारे जवानों को इकट्ठा किया जाता है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, उनको इकट्ठा किया जाता है और उसके बाद उनकी ट्रेनिंग शुरू की जाती है।
हम्म
और इकट्ठा करने के टाइम पर हम लोग ये ध्यान में रखते हैं कि जिनको इस साल हमने सिखाया है उनको लंबे समय तक हम अपनी टीम में बनाए रखें, और जब हमारे प्रोग्राम्स ख़त्म हो जाते हैं तो उसके बाद फिर वापस वो लोग बॉर्डर ड्यूटीज़ में चले जाते हैं।
हम्म हम्म
और यहाँ ऐसा नहीं है कि जब वो कहीं प्रैक्टिस के लिए आ गए हैं दो तीन महीने चार महीने के लिए तो ड्यूटी नहीं करते, यहाँ भी ड्यूटी करते रहते हैं वो लोग।
हम्म हम्म जी जी। सो चैलेंजेस क्या नजर आते हैं? मैं और टीम जो सदस्य हैं आपसे भी पूछना चाहूंगी कि जब आपने स्टार्ट किया था, आपने जब टीम बनी, घोषित हुई, आपका नाम आया, तो स्टार्ट कहाँ से किया था? क्या डिफिकल्टीज आपके सामने आई, क्या चुनौतियां आपको लगी सामने?
सबसे मुश्किल क्या था आपके अकॉर्डिंग?
हाँ मैडम, वहाँ से बॉर्डर से पहले आते हैं
हाँ।
हम्म हम्म।
तो काफ़ी डिफ़िकल्टी होता है, बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि यहाँ पे आके उस शेड्यूल से और शेड्यूल में बड़ा फ़र्क होता है मैडम।
और जब आपने स्टंट करने शुरू किए तो क्या होता था, आप आराम से कर लेते थे या थोड़ा सा मुश्किल भी आती थी?
मैडम डर तो लगता ही है,
हाँ हाँ।
हम्म।
आठ महीने वहाँ रहना फिर यहाँ पे आना तो बहुत ही डिफ़िकल्ट है, ठीक है ना।
हम्म हम्म हम्म
सीखना पड़ता है यहाँ पे, फिर दोबारा से वही रूटीन में लाना पड़ता है।
हम्म
जिस हिसाब से हमारे कैप्टन साहब बोलते हैं उसी हिसाब से सुरक्षा भी करनी है, सबको सेपरेट भी रहना है, क्योंकि ग्रुप इवेंट होते हैं तो सुरक्षित सुरक्षा के लेते हुए फिर भी मतलब इवेंट करना ही करना है हमने, प्रैक्टिस कंटिन्यू होता है।
हम्म हम्म। अच्छा। हाँ हाँ। हम्म। अच्छा, सच्ची बताइएगा, सच्ची बताइएगा, कैप्टन साहब जो हैं अवधेश जी, ये बहुत स्ट्रिक्ट हैं क्या? सख्त मिजाज हैं क्या?
डिसिप्लिन में तो रहना ही पड़ेगा मैडम।
फौज में अनुशासन के लिए डिसिप्लिन के तो जरूरी है।
अनुशासन अनुशासन अगर बरकरार रखना है तो फिर डिसिप्लिन में तो सर मैडम
जी। हम्म। कहीं जी, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपने अगर अभी कह दिया कि सख्त हैं तो फिर आपको फिर ज्यादा डबल स्टंट करवाए जाएंगे आगे जाके?
फौज का मतलब ही सख्ती है।
नहीं, उस समय तो मैडम वो इंस्ट्रक्टर ही हैं हमारे।
<laughs> जी। नहीं, एक कैप्टन जो होते हैं पूरी टीम का भी ध्यान रखते हैं।
हाँ, जिस हिसाब से बोलेंगे उस हिसाब से करना पड़ता है।
और निशा, हमारी छोरियां क्या छोरों ते कम हैं। <laughs> हमारी जी हाँ, हमारी छोरियां जो हैं वो भी सीमा भवानी टीम धाकड़ हैं बड़ी।
बिल्कुल ना मैडम।
और ट्रेनिंग आप आपको कैसा फील हुआ था जब फर्स्ट टाइम आपने ट्रेनिंग शुरू की, या एक दो महीने जब गुजरे तो डर लगता था, ऐसा लगता था, या चोट वगैरह आती थी कहीं पर?
जी, दो हज़ार अठारह में मैंने इस टीम को ज्वाइन किया था। उसके बाद बाइक तो मुझे शुरू से चलानी आती थी, बट स्टंट मैंने इस टीम में ही आकर करे।
हम्म हम्म
एक कल्याण साहब हुआ करते थे, सब इंस्पेक्टर कल्याण साहब, उन्होंने इस टीम को, जो आप आज स्टंट देख रहे हैं, काफ़ी उनका महत्व रहा है इस टीम में सिखाने में।
हम्म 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 हम्म
हम गिरे भी हैं, उठे भी हैं और चले भी हैं। ऐसा नहीं है कि बस हम आए, आपने देखा दो दिन का ही स्टंट है और कर लिया। पहले हम स्टंट सोचते हैं अपने दिमाग में, फिर उसको अप्लाई करते हैं कि किस तरीके से चीज़ें होंगी।
हम्म हम्म हम्म
जैसे बाइक है, बाइक के ऊपर कोई भी अटैचमेंट हम लगाते हैं, लगाने के बाद फिर उसको चलाकर देखते हैं क्या ये इतना मजबूत है कि इस पर अगर दस लड़कियां सवार हो जाएंगी तो ये टूटेगा नहीं।
हम्म हम्म
उसके बाद उसको चलाया जाता है, लड़कियों को बिठाया जाता है, उनकी सेफ्टी का पूरा ध्यान रखा जाता है।
हम्म
कई महीनों में वो स्टंट तैयार होता है।
हम्म हम्म।
शुरू में गिरते भी हैं लेकिन चोट भी लगती है, बट बात यही है कि गिरकर उठने वाले को ही सिकंदर कहा जाता है।
जी बिल्कुल कहा जाता है। बहुत बढ़िया बात आपने कही है। और कैसा लगता है जब अति विशिष्ट लोगों के सामने आप परफॉर्म करते हैं, प्राइम मिनिस्टर माननीय प्रधानमंत्री जी के सामने भी आपने परफॉर्म किया तो धुकधुकी लगी थी, या किसी किसी कभी भी परफॉर्म करते हैं डर लगता है कि अरे ये स्टंट गलत तो नहीं हो जाएगा या ऐसा तो नहीं होगा, या पूरे आत्मविश्वास के साथ बढ़ते हैं कि देखा जाएगा जो होगा?
जी, अभी 2022 में सीमा भवानी टीम जो है 26 जनवरी की परेड, जिसको आप रिपब्लिक डे परेड के नाम से जानते हैं, उस पर उतरी। हमने काफ़ी स्टंट्स करे। पहले कभी महिलाओं का पिरामिड नौ गाड़ियों का नहीं चला था, लेकिन इस बार नौ गाड़ियों का पिरामिड चला। आपने देखा होगा बैक राइडिंग, जो आप बता रहे थे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, आपने जिक्र भी करा था, वो इवेंट भी हमने करा।
हम्म हम्म
बैक राइडिंग चलाना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि उसमें इंसान पीछे देख रहा है, अब आपके आगे बाइक चल रही है, आगे वाला कहाँ है वो आपको नहीं पता।
हम्म जी। हम्म
बट फिर भी हमने कोशिश ये करी कि एक ही स्पैन ऑफ टाइम में, दो मिनट में हम लोगों को वो सारी चीजें दिखाने जो लोगों ने कभी नहीं देखी।
हम्म
हमने बहुत सारे नए इवेंट्स किए, क्राउन, वंद, अभिनंदन, जिसमें कि भारत की संस्कृति है कि हम हाथ जोड़ते हैं, उसमें हाथ जोड़कर वो इवेंट किया गया।
हम्म जी।
तो प्रधान प्रधानमंत्री जी थे वहाँ पे, अपने प्राइम मिनिस्टर जी थे। तो आ, ऐसा नहीं था कि दिल में धुकधुकी थी, हमारे मन में था कि हमें इवेंट परफॉर्म करना है और ऐसा इवेंट परफॉर्म करना है कि लोग अपने दांतों तले उंगलियां चबा लें।
और चबा भी ली सबने, आधे तो खा गए अपनी उंगली, मिल नहीं रही है उंगलियां।
और चबा भी ली, बिल्कुल बिल्कुल। बहुत से लोग तो खा भी चुके हैं। <laughs> जी बिल्कुल बिल्कुल। तो इसी तरीके से हम आगे बढ़े और हमने कोशिश यही की कि हमें देखकर जो लड़कियां हैं वो सीखें, वो आगे बढ़ें। मन में ऐसा ना रखे कि हम नहीं कर सकते। अगर आप ठान लें तो आप कुछ भी कर सकते हैं, बस आपको एक मौका चाहिए होता है और कभी भी आपकी लाइफ में वो मौका मिले तो उसे कभी छोड़ना नहीं चाहिए।
हम्म हम्म निशा, तुमने कभी साइकिल चलाई है?
मैंने साइकिल तो चलाई है, गाड़ी भी चला लेती हूँ, लेकिन बाइक चलाने के बारे में मैंने सपने में भी नहीं सोचा कभी।
हम्म मैंने तो साइकिल भी नहीं चलाई। अब इन लोगों को देख रही हूँ, इतना जज्बा दे रहे तो आज ही चला के। नौ वर्ष का रेजोल्यूशन पूरा होना हो, हर साल कुछ ना कुछ हम प्रण करते हैं, पर इस बार मैं प्रण करती हूँ एक घंटे में साइकिल चला के दिखाऊंगी।
चलो यो आप प्रैक्टिस करना। और आ, हम सुमिता जी से जानना चाहेंगे। सुमिता बड़ा मुस्कुरा रही हैं, आप हिमांशु जी के बिल्कुल साथ में बैठी हुई हैं। आप बताइए, बाइक चलानी आती थी पहले से?
नहीं मैम,
नहीं आती थी। कब सीखी?
2016 अक्टूबर में आके इधर ही सीखी हूँ टीम में।
इधर ही सीखी। और अब आप स्टंट भी परफॉर्म कर रही हैं।
यस मैम।
कितनी बार गिरी हैं? गिनती नहीं की लेकिन।
गिनती नहीं है।
<laughs> नहीं, लेकिन गिरी है, फिर उसके बाद ऐसी खड़ी हुई हैं कि हमारे लिए भी भाई, हमारी वही वाली बात कि आप बहुत धाकड़ हैं दोनों टीम, और ये हमारे लिए एक प्लेजर है कि हम आप लोगों के साथ बैठकर आपके बारे में जानने की कोशिश कर रही हैं
आज तक हमने इन्हें और आपने भी इन्हें टीवी पर ही देखा है, है ना?
या परफॉर्म करते हुए भी देखा होगा।
करेक्ट। और अ, मेरा तो एक सपना था, मतलब इतने गर्व की अनुभूति हमें हो रही है कि ये बाइकर्स जिनको देखकर हम इतने हैरान होते हैं, आज वो हमारे सामने बैठे हैं। तो इसीलिए वंस अगेन आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और आप ऐसे ही एक से एक स्टंट्स करते रहिए। इस बार क्या कुछ नई प्लानिंग है, कोई नया स्टंट बना करने की, कोई नई फॉर्मेशन लेकर आने की?
जी, अभी सत्रह और अट्ठारह दिसंबर में हमने कोटा और बूंदी में परफॉर्म किया था लोकसभा स्पीकर श्री ओम बिरला जी के सामने। तो वहां पर हमने एक चेस्ट जंप जिसे कहते हैं वो परफॉर्म किया।
हम्म हम्म
और पहले इस टीम में फायर इवेंट नहीं होता था, जैसे कि एक प्लेटफॉर्म होता है उसके ऊपर से बाइक जाती है, उसमें आग जली रहती है और ट्यूबलाइट्स रहती है, उसको तोड़ करके आगे जाना। तो ये भी हमारे डीजी साहब श्री पंकज कुमार जी की सोच थी कि उन्होंने कहा महिलाएं भी ये इवेंट करेंगी।
हम्म हम्म
तो महिलाओं ने कहा कि जी बिल्कुल सर, आपने बोला है तो हम ये इवेंट बिल्कुल करेंगे। ना हमने आग देखी ना हमने कांच देखा, बस देखा तो डीजी सर का विश्वास, और उसी विश्वास के साथ हम चले और वो इवेंट हमने परफॉर्म करके दिखाया।
इसी तरह आप आगे बढ़ते रहें और हम बार बार आपको अपने स्टूडियो में बुलाते रहें।
जी धन्यवाद।
रेनबो इंडिया 102.6 एफएम, लड़कियां वाकई में धाकड़ हैं। और निशा, बीएसएफ की हम बात कर रहे हैं, हमारे पास सीमा सुरक्षा बल के प्रहरी हमारे साथ मौजूद हैं। तो honourable union home and cooperation minister Shri Amit Shah ji ने एक बीएसएफ के लिए प्रहरी ऐप जो है वो लॉन्च किया है। अब जो जवान हैं, सेवा, स्वास्थ्य, आवास और अवकाश से संबंधित कई योजना की जानकारी इस ऐप पर ले सकते हैं। सो जो तेरह मैनुअल का संशोधित संस्करण, ऑपरेशन, एडमिनिस्ट्रेशन, ट्रेनिंग, ये जो कार्य हैं, इन कामों में भी आने वाले समय में तेजी आने वाली है।
और किसी भी ऐप को पाने के लिए आपको प्ले स्टोर जाकर उस ऐप को हासिल करना होता है। ये सिंपल तरीका तो आपको पता ही है। आप सुन रहे हैं Watan Ke Rakhwale, मैं हूं निशा आपके साथ। आकाशवाणी दिल्ली की एक खास प्रस्तुति हम हमारे देश के सभी जवानों के लिए लेकर आते हैं। और आज हमारे स्टूडियो में जो Guest मौजूद हैं वो Ardh Sainik Welfare Trust के फाउंडर श्री पूरन चंद आर्य जी के साथ साथ एक बिग टीम बीएसएफ की यहाँ पर मौजूद है, जो कि जाबाज और Seema Bhavani, these are the bike riders teams of boys and men's और मेंस एंड गर्ल्स टीम। खैर, अभी मैं अवधेश कुमार जी आपसे पूछना चाहूंगी कि आ, हमारा सवाल क्या था श्रोताओं से वैसे?
हमारा स... जी, हमारे श्रोताओं से सवाल तो ये था कि जो हमारी सीमा भवानी यानी महिला मोटरसाइकिल जो बाइकर्स हैं, राइडर्स हैं, इन्होंने रिसेंटली एक रिकॉर्ड बनाया है।
हाँ।
उस रिकॉर्ड का नाम आपको बताना है। अगर आप बता देते हैं तो आपको गिफ्ट हैम्पर दे दिया जाएगा। और आप कुछ पूछने वाली थी हमारे,
हाँ, और हमारी जो मेंस टीम है, जाबाज टीम है, उनसे मैं ये पूछना चाहूंगी कि ये तो हुई सीमा भवानी के रिकॉर्ड्स की बात, और जाबाज टीम के रिकॉर्ड्स के बारे में सर हमें बताइए।
आपने भी बहुत सारे रिकॉर्ड्स बनाए हैं।
एग्जैक्टली,
जी, मैं, मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि इस बार हमारी टीम ने लगातार दिसंबर के महीने में विजय दिवस के दिन शुरू किया था 16 दिसंबर को, और 27 दिसंबर को कंप्लीट किया। 5 world record Limca book of world records में दर्ज किए गए हैं हमारी टीम के, और इसको मिला के हमारी टीम का 23वां वर्ल्ड रिकॉर्ड है, जिसमें इन 23 में से 6 मेरे इंडिविजुअल रिकॉर्ड्स हैं। और जी,
आपके इंडिविजुअल रिकॉर्ड्स है सर,
अच्छा, तो आपने क्या क्या किया था, किस तरह के कार्यक्रम चले थे?
किस तरह के स्टंट्स?
केवल इस बार का बताएं या पहले का भी बताएं?
नहीं, हम जानना चाहेंगे कि आप क्या क्या कर लेते हैं, पूरा जानना चाहेंगे।
जी, कर लेते हैं तो मैडम ये थोड़ा सा बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा और इतना समय मैं आप लोगों का लेना नहीं चाहता, लेकिन मेन चीज़ें मैं आपको बताता हूँ कि मोटरसाइकिल के ऊपर साढ़े सोलह फीट के पोल पर लगातार 10 घंटा 34 मिनट 27 सेकंड तक चल कर के मैंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था।
<laughs> जो मेन चीजें चलिए वही बताइए। जी जी। My God, gosh, My God,
2018 में। लेकिन इस रिकॉर्ड को बनाने से छः दिन पहले मेरा एक्सीडेंट हुआ था सेम प्रैक्टिस करते हुए, और मेरी तीन हड्डियां टूट गई थीं।
अच्छा,
और किसी स्टंटमैन ने ही मुझे चैलेंज किया था कि अगर दम है तो बना के दिखाओगे।
और आपने उसके बावजूद ये रिकॉर्ड बनाया।
तो मेरी तीन हड्डियां टूटने के बाद भी मैंने छठे दिन मैंने इस रिकॉर्ड को फिर से क्लियर किया, जिसमें दस घंटा चौंतीस मिनट सत्ताईस सेकंड लगातार मोटरसाइकिल चलाई थी।
My God, बहुत बहुत बड़ी बात है।
I think huge round of applause.
और इसके अलावा मोटरसाइकिल पर लगे हुए लगभग तेरह फीट के पोल के ऊपर अभी पाँच घंटा तीन मिनट लगातार चल के, पाँच घंटा छब्बीस मिनट लगातार चल के वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, जिसमें एक सौ चौहत्तर किलोमीटर की दूरी तय की है।
हम्म हम्म
और इसके अलावा लगभग यही सारे स्टंट्स इसी तरह के मैं मेरी टीम से भी करवा रहा हूँ और अभी एक प्रैक्टिस कर रहा हूँ आने वाले समय में, जिसमें लगभग नब्बे फीट तक बुलेट मोटरसाइकिल की जंप कराने का,
Oh.
नब्बे फीट तक की, और इसमें कितना टाइम लगेगा इसकी प्रैक्टिस में?
नब्बे फीट तक की प्रैक्टिस अभी अभी अनाउंस करना उचित नहीं है।
तो सर कुछ ऐसा टिप है कोई आप दे सकते हैं, जैसे रमा जैसे लोग जो साइकिल भी नहीं चला सकते हैं, कहीं उनको बैलेंसिंग का एक एबीसी आप माइक पे एक टिप दे सकते हैं कुछ?
हम्म हम्म क्या करना चाहिए, स्टार्ट कैसे लेना चाहिए?
मैडम, ये टिप स्टार्ट मैडम कहते हैं ना कि जहाँ चाह वहीं रहा, ये किसी लेखक ने लिखा है।
वहीं रहा जी।
तो आप जिस दिन अपने मन में दृढ़ संकल्पित हो जाएंगे, जैसे हमारी सीमा भवानियाँ हैं,
हम्म हम्म
इन्होंने जिस दिन दृढ़ संकल्प ले लिया था उस दिन से ये राइडर हो गई थी। और आप भी जिस दिन दृढ़ संकल्पित हो जाएंगे तो आप भी चला लेंगे।
बस सर, मैंने कहा ना कल देखिए मैं साइकिल चलाऊंगी और निशा को उस पर बिठाऊंगी, और ये लेखक कोई और नहीं मैं ही थी, जहां चाहा जहां रहा, ये मैंने लिखा था, ये अलग बात है, उसे निभा नहीं पाए।
अच्छा।
पर निशा तुमने देखा, मैं सबको देख रही हूँ, सीमा भवानी और जाबाज टीम को ध्यान से देखो, कितने डैशिंग पर्सनैलिटी है, स्लिम ट्रिम मेंटेन।
हम्म। हाँ।
तो क्या खास कुछ डाइट आप लेते हैं, कुछ खास खाने पीने का ध्यान रखते हैं, क्योंकि बैलेंस बनाना है, एक भी व्यक्ति मोटा हुआ बैलेंस बिगड़ा।
यस।
ये कितना
जी बिल्कुल, डाइट डाइट का तो ध्यान रखना ही होता है। उसमें आप एक्स्ट्रा में दूध, काजू, बादाम, फ्रूट्स ये सब लेते हैं। पीटी परेड हमारी पूरी होती है, क्योंकि आपको स्टंट करने से पहले अपनी बॉडी को हेल्दी रखना चाहिए, योगा करके अपना माइंड क्लियर होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
ऐसा नहीं है कि घर पे, क्योंकि आज सोशल मीडिया का जमाना है, थोड़ी सी देर में बात यहाँ से वहां पहुंच जाती है, तो कई लोग स्ट्रेस रहते हैं। तो ऐसा नहीं है कि राइडर स्ट्रेस रहे, उसके ऊपर दस पंद्रह लड़कियां सवार हैं और वो उसी स्ट्रेस में रहकर चले और गिर जाए।
हम्म
तो मेंटली और फिजिकली फिट होना इस टीम में आने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हम उसका विशेष ध्यान रखते हैं कि लोग मेंटली और फिजिकली फिट रहें।
और आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि हमारी टीम ने पूरी ही टीम जो वर्ल्ड रिकॉर्ड बने हैं, सात वर्ल्ड रिकॉर्ड हमने बनाए हैं, पूरी ही टीम इन्वॉल्व रही है उसमें।
हम्म। हम्म।
जी, उसमें एक, एक पिरामिड था जिसमें कि पूरी टीम इन्वॉल्व थी, 39 राइडर्स थे और छह हमारे सोलो इवेंट्स थे।
हम्म। हम्म।
तो मुझे बहुत गर्व है इन लड़कियों पर कि इन्होंने, जैसे कि इनको बताया गया कि किस तरीके से इवेंट चलाना है, उन्होंने चलाया।
हम्म।
मेरा खुद का इवेंट जो था वो छह घंटे तीन मिनट तीन सेकंड का मैंने खड़े होकर बाइक चलाई है।
हम्म।
अंधेरा उस समय पाँच डिग्री I think temperature था जब मैंने बाइक चलाई और धूप निकलने का नाम ही नहीं ले रही थी।
हम्म।
बट चलते रहे, टीम का कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन इतना था कि वो मुझे मोटिवेट करती रही।
हम्म।
जितना टाइम मैं बाइक पर रहे हूँ उतना टाइम मेरी लड़कियां नीचे खड़े होकर मुझे कोऑपरेट करती रही कि मैम चलाओ, आप चला सकते हो।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनसे भी काफी मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मुझे मिला। फिर बाद में तो कैमरामैन ने ही बोल दिया, मैम अब धुंध हो गई है, अब फोकस करना पड़ता है, मतलब उतर जाओ।
<laughs> अब आप जाइए।
हाँ।
पर
तो लड़कियां उससे भी लड़ रही थी कि क्यों बोल रहे हैं हमारी मैम को
नहीं,
और रमा?
उतर जाओ, चलाने दो उनको। तो ऐसा कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन ऐसी टीम है और ऐसी टीम की
बहुत बड़ी चीज है।
हाँ।
राइट।
मैं टीम कैप्टन हूँ, मुझे इस चीज पर बहुत गर्व है।
हम्म। हम्म। और निशा, मैं ये देख रही हूँ कि सीएम पांडे हमारे साथ हैं, अनुपम यादव हमारे साथ हैं, सुमिता भी हैं सीमा भवानी से, श्रुति भी हैं।
हम्म।
अब देखिए Himanshu Sarohi जो कि कैप्टन है इस टीम की, उन्होंने तो कह दिया कि देखिए पनीर खाइए, ये खाइए, जी हाँ जाइए, पर जब गोलगप्पे या चाट पकौड़े की दुकान में पहुंचते हैं तो क्या होता है, कैसे कंट्रोल करते हैं, वो संतुलन कहाँ से आता है?
हम्म। और लड़कियों का तो खास फेवरेट है, उसके बिना कैसे रहा जाए?
खास फेवरेट है, वो सब भी खाते हैं या उसको भी अवॉइड करना होता है?
बताओ आप श्रुति, आप बताइए इस बारे
हम्म।
जी बिल्कुल मैम, हम सब खाते हैं, लेकिन उसके साथ उतना पीटी भी करना पड़ता है।
में।
अच्छा।
जी जी बिल्कुल, फिजिकल रहने के लिए पीटी करना पड़ेगा।
हम्म।
खाने में कोई ये नहीं है कि ये मत खाओ वो मत खाओ, खाओ सब, लेकिन उसको पचाना भी पड़ेगा ना, मतलब एक्सरसाइज भी उसके हिसाब से करना पड़ेगा और उसको घटाना भी कर पड़ेगा।
हम्म। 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 हम्म।
और मेरा एक और सवाल था श्रुति कि मैंने आज तक बाइक के बाइक चलाना क्यों नहीं ट्राई किया, क्योंकि मुझे लगता है मैं बहुत हाइट में छोटी हूँ तो बाइक से मैं जल्दी ही गिर जाऊंगी या मुझसे बैलेंस नहीं होगी बाइक, क्योंकि बहुत हैवी होती है।
जी जी मैम।
और आप लोग बताइए, क्या ये एक मतलब पीछे हट जाना चाहिए इस बात की वजह से किसी लड़की को?
नहीं मैम, बिल्कुल भी नहीं। मैं आपको बताना चाहूंगी, हमारे टीम में 4.7 हाइट की भी लड़की है मैम।
ओ।
अच्छा।
यस, और वो भी स्टंट करती है मैम।
अच्छा।
यस मैम बिल्कुल। और जैसे आपने कहा कि पीछे हटने की बात, ऑफ कोर्स हम भी यही सोचे थे, हमारे हमारे घर वाले भी यही सोचे थे कि लड़की है इस टीम में जाएगी, हाथ पैर में चोट लग जाएगा, लड़की है स्पेशली, शादी करनी है, दूसरे घर जाना है, ये क्वेश्चंस घर वालों को भी था और स्पेशली कैप्टन को भी था।
हम्म। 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 हम्म।
जो गुरु रहते हैं उनको तो होता ही है, क्योंकि बोलने वाले बहुत होते हैं, लड़की को सिखाएगी ये, कैसे सिखाएगी, कैसे करेगी, ये बातें ऑफकोर्स सोसाइटी में होते रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
लेकिन फिर भी इन्होंने हमारा साथ दिया और इन्होंने रिस्क लिया और इन्होंने कहा कि मैं मेरी बेटियों को, मेरी लड़कियों को करके दिखाऊंगी, और इन्होंने हमें सपोर्ट किया एक मम्मी पापा की तरह।
हम्म। हम्म।
और मैम को मैं बहुत thank you सब पूरी दुनिया के सामने आज मैं कह रही हूँ कि एक कहा जाता है गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुर साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
हम्म। हम्म। विष्णु हम्म
तो आज गुरु के बिना और कुछ नहीं है, गुरु है तो सब कुछ है ma'am.
हम्म गुरु बिना तो ज्ञान है ही नहीं।
Thank you. Yes ma'am.
और मुझे लगता है कि काफी आप लोगों की जिंदगी बदली है, किस तरह से बदली है वो भी हम जानेंगे इसी शो में। रेनबो इंडिया 102.6 Fm Show आपका अपना Watan Ke Rakhwale. जी हाँ, जिस तरह से हम आपके साथ हैं यानी रेनबो इंडिया 102.6 एफएम और पूरन चंद आर्य जी भी हमारे साथ हैं। आप बहुत सारी योजनाएं शुरू कर रहे हैं, आपने की भी हैं, लेकिन लोग जो हैं उनका रिस्पॉन्स आपको किस तरह से मिलता है, किस तरह से आप नब्ज पकड़ते हैं, कहाँ से आप देखते हैं कि इस चीज की आवश्यकता अब हमारे अर्धसैनिक जो बल हैं उनके जो सेवानिवृत्त मेंबर हैं उनको जरूरत है?
मैंने 21 वर्ष सीआरपी में लगाया है, तो मेरे जवान भाइयों के लिए उनकी क्या ज़रूरत है मेरे से ज़्यादा कौन जानता है।
जी। हम्म हम्म
तो उनकी जो ज़रूरत है उसी हिसाब से उनके लिए हम योजनाएं, उनके लिए स्कीम्स और उनके लिए ऑफर हम बना रहे हैं। स्कूल एडमिशन, कॉलेज एडमिशन या जो भी उनकी ज़रूरत होती है।
हम्म
आपको मैं बता दूं, हमारी कोई ब्रांडिंग प्रमोशन नहीं होती है।
हम्म
हमने सिंपल दो दो पेज का एक स्कीम बनाते हैं, जो भी हमारी जरूरत होती है सभी बटालियनों में भेज देते हैं और वहां से हमारे पास डेली कॉल आने लग जाती है। तो अभी तक साढ़े चार लाख कॉल आज तक हमारे को आ चुकी हैं जवानों की, जिसके अंतर्गत हम जवानों को हर तरह की सुविधाएं देते जा रहे हैं।
हम्म
और आने वाले समय में मैं इतना कह दूं कि रिस्पॉन्स इतना ज़्यादा आ रहा है कि हमारी जो कॉल सेंटर था तीन लोगों से शुरू हुआ था, आज हमारी टीम साठ की हो चुकी है।
हम्म
साठ का स्टाफ है जो इन सारे जवानों के लिए काम करता रहता है और काम कर रहा है। और मैं सभी मौजूद ये जितने भी हमारे जाबाज हैं, चाहे महिलाएं हैं चाहे पुरुष हैं, इनको देख के वैसे तो मैं पहले से जानता ही हूँ इनके जाबाजी, और इनको देखते हुए मैं इनको सल्यूट करता हूँ और बहुत ही मुझे गर्व महसूस होता है जब अपने जवानों की जाबाजी को मैं रोड पर देखता हूँ और इन्हीं के लिए मेरा दिल धड़कता है और इन्हीं के लिए मैंने अपना जीवन समर्पित किया हुआ है। धन्यवाद। एक बार पुनः मैं सभी देशवासियों को, जवानों को नए साल की बधाई देता हूं। जय हिंद।
Thank you so much sir, thank you so much. और इसी तरह से बधाइयां हम देते हैं अपने श्रोता को भी जिन्होंने हमें सही जवाब भेजा है।
जी, निशा के पिटारे से नाम तो निकल रहे हैं, बहुत से मैसेजेस आए हैं, तो निशा कौन है आज के लकी विनर?
नाम लकी विनर का क्या करूं मुझे खुद नहीं पता है।
लकी तो नहीं है?
<laughs> लकी कह के बुलाते हैं, चलिए नहीं लकी है ये कोई न्यू दिल्ली से, लेकिन इन्होंने अपना नाम हमें नहीं भेजा है, बट हमें बिल्कुल सही जवाब जरूर भेज दिया।
<laughs> नाम नहीं दिया है। ओ
And thank you so much. आप तक हमारी आगे डिस्कशन पहुंच जाएगी, आपको कहाँ अपना पता शेयर करना है ये सब आपको बता दिया जाएगा।
और बीएसएफ की जांबाज टीम से हमारे साथ मेल फीमेल दोनों टीम्स हैं। सो अवधेश जी, मतलब आपने जिस तरह से बताया कि आपका एक्सीडेंट हुआ, उसके बाद आप फिर खड़े हुए और आपने फिर से प्रैक्टिस की, यानी आपने मुझे लगता है कि योग भी किया होगा, एक्सरसाइजेस भी की होंगी, किस तरह से वो हौसला आपके अंदर आया और क्या संदेश आप देना चाहेंगे आज के युवाओं को?
जी, पहले तो मैं बताऊं कि आपने हौसले की बात की, तो मैं एक फ़ौजी परिवार से बिलोंग करता हूं और मेरा बेटा अभी दस साल का है, वो भी अभी चाहता है कि मैं भी बड़ा होकर फौजी बनूं।
ग्रेट।
और इवन मेरी बेटी तेरह साल की है। और आपने थोड़ी देर पहले एक सवाल पूछा था कि शॉर्ट हाइट, तेरह साल की मेरी बेटी और दस साल का मेरा बेटा, वो भी स्टंट कर रहे हैं।
हम्म हम्म
और जहाँ तक बात रही, आपने पूछा कि आज की पीढ़ी, चाहे वो महिला हो या पुरुष, मैं उन लोगों को यही कहना चाहता हूँ कि आप लोग जो भी गोल सेट कीजिए अपनी लाइफ में, उसको अचीव करने के लिए जी तोड़ मेहनत कीजिए। और बाइक राइडिंग से रिलेटेड बात कहना चाहता हूँ कि जो भी कोई आप लोग बाइक या स्कूटी चलाते हैं, कृपया हेलमेट का इस्तेमाल ज़रूर करें।
बहुत अच्छी बात की,
शुक्रिया।
जय हिंद, जय भारत।
बहुत अच्छी बात की है। हिमांशु, आप क्या कहना चाहेंगी?
जी, मैं मैं ये कहना चाहूँगी कि जो लड़कियां हैं अगर अपने मन में कुछ ठान लें तो वो करके रहें।
जल्दी
उन्हें रोकने वाले बहुत मिलेंगे, टोकने वाले बहुत मिलेंगे, पर अपने मन में दर्द संकल्प बनाएं और उन्हें करें। और घर वालों से ये कहना चाहूंगी कि उन्हें वो अपॉर्चुनिटी दें।
जी, तभी एक लड़की के जीवन में बदलाव आएगा, जैसे कि हमारी सीमा भवानी के जीवन में भी बदलाव आए हैं। इसी नोट के साथ thanks a lot एक बार फिर से।
सभी मिलके आज हम सल्यूट करने वाले हैं नेशन को।
और उससे पहले हमारे सभी श्रोताओं को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी को salute, bye bye, take care and जय हिंद।